रेडियो मिर्ची 98.3 FM प्रेजेंस प्रेजेंस अच्छा मेरे पास में एक कार है बहुत अच्छी कार है मेरे पास कार है मैं उसमें घुमाने ले चलूँ आपको ममे पापा मना करते हैं तो हमें काम करेंगे गाड़ी में आपको बिठा हुआ फिर हम जब दूर लॉंग ड्राइफ पर चलेंगे फिर ममे पापा को फोन करेंगे और ममे पापा को सर्प्राइज भिल जाएगा है ना तो आप चलो को मेरे साथ गुमने अभी आ जाएगा में पर चॉकलेट भी है गाड़ी में अंदर बहुत सारे टॉइज और चॉकलेट्स हैं नहीं ममी पापा तो मेरे भी मना करते थे लेकिन मैं जब गुमने जाता तो मुझे बहुत मज़ा आता था है ना आ जाओ अंदर है ना आ जाओ आ जाओ आ भी आ पाकेंग चलो मेटा गुमने चलते हैं इनसे बात करनी है इनसे बात करनी है क्या बात करनी है जहाि अंगर नहीं बोल रहा है जब इनके घर का कोई बचÇा ऐसे रहीं जैसे मैं आपको ले जा रहा हूं आपने ये लिगा था था ना कि ये बच्ची मुझे जानती नहीं है मैं भी इसको जानता नहीं हूँ, और मैं इसको गाड़ी में बिठा के ले जा रहा हूँ, और आप फिर भी छुप रहें। आपने ये भी देख लिया था कि मैंने इसको चॉकलेट दी और ये मुझे जानती नहीं ये ये भी कह रही थी कि इसके में पापा मना करते हैं किसी अंजान आदमी के साथ जाने में आपने ये भी सुन लिया कि मैं इसको चॉकलेट दे रहा हूं आपने ये भी सुन लिया मैं उसका और क्या होता अगर युटियो नहीं नहीं होता है एग यह दो मिसमा जाए विख लिया है बेटा आप जानते हैं नहीं फोड़ी है फल्ट है यह देख लेए आपने अनफॉशनेटली मुझे बताना पड़ रहा है कि कितना इग्नॉर करते हैं आपको मालू हमारे देश में एक साल में आपके इग्नोरंस की वज़ा से हजारों बच्चों को किड्नाप किया जाता है हमारे देश में एक साल में आपके इग्नोरंस की वज़ा से हजारों बच्चों को रेप किया जाता है आपके ignorance की वज़ा से child abuse किया जाता है आपके ignorance की वज़ा से इस देश के हजारों माबाप ऐसे हैं जो अपने बच्चों को तरसते रहते हैं सिर्फ आपकी ignorance की वज़ा से आपको मानवन दलज सोचिए रदुमण को जिसने भी मारा होगा वो वहाँ पे होगा और कोई ऐसा भी इनसान होगा जिसने ये देखा होगा कि प्रदुमन उसकी तरफ जा रहा है अजान आद्मी की तरफ और उसने एक्नोर कर दिया होगा अगर सोचिये वो एक्नोर ना करता तो आज प्रदुमन हमारे साथ होगा अब ऐसा किसी के साथ ना हो प्लीज एक्णूर मत करा करिए बताया करिए लोगों को रोका करिए और एक खास बार अगर इस वीडियो को आपने शेर नहीं किया ये वीडियो दूसरों तक नहीं पहुचाया इसका मतलब एक बार फिर आपने एक्णूर किया तो इक्णूर मत करिएगा क्योंकि हो सकता है अगली बार आपके बच्चे को कोई किड़नाप करने के कोशिश करे तो प्लीज बच्चों को सेफ रखिए आप खुद सेफ रहिए और खयाल रखिए बाई